हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं हमारे घर के ये जस्ट बगल में एक शॉप खुला हुआ है तो मैं आज उसी शॉप के को आप लोग को दिखा रही हूँ कि हमारे घर के बगल में कैसा शॉप खुला हुआ है। ये तीन या चार मंजिला है, ये फ्लोर है, तीन चार फ्लोर है। तो ये नीचे का फ्लोर में आप इस तरह का सामान रखा हुआ है। जस्ट हमारे घर के बगल में ये एक दुकान खुला हुआ है तो मैंने सोचा चलो इस दुकान से कुछ ख़रीदारी कर लूँ और इसमें डिस्काउंट भी चल रहा है। तो देखते हैं क्या क्या ख़रीदते हैं और क्या क्या सामान पे कितने कितने डिस्काउंट मिल रहे हैं तो देखते हैं। तो ये देखिए, ये दुकान में में बहुत भीड़ लगा हुआ है। एक्चुअली देखते हैं ये क्या चीज़ का भीड़ लगा हुआ। तो यहाँ पे सब सामान खरीद के यहाँ पे बिल पेमेंट कर रहे हैं। ओ, इस चीज़ का यहाँ पे लाइन लगा हुआ है, बिल पेमेंट कर रहे हैं। तो सामान ठीक ठाक ही रखा हुआ है। अभी नया नया दुकान खुला हुआ है तो थोड़ा बहुत अच्छा ही सामान रखा हुआ है। ये मेरे ख्याल से फॉर्चून का सामान रखा हुआ है यहाँ पे, राशन वासन वगैरह हैं। तो अच्छा ही है, दुकान बगल में खुला है तो थोड़ा आराम भी है। तो देखते हैं क्या क्या मिलता है। तो ये सेकंड फ्लोर है, तो सेकंड फ्लोर पे ये कुछ मसाले के डिब्बे रखे हुए हैं और देखते हैं क्या क्या रखा हुआ है। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे यहाँ पे कुछ डिब्बे हैं मसाले का और ये सस्ते हैं, काफ़ी सस्ता है। तो यहाँ पर देख आप रेट देख रहे हैं पर पीस पे शायद ट्वेंटी या टेन इस तरह के ये डिब्बे हैं। तो मेरे ख्याल से ये बहुत ही ज़्यादा सस्ता है। तो देखते हैं, शायद पसंद आ गया तो ले लूँगी। और ये कुछ कप प्लेट का सेट रखे हुए हैं यहाँ पे। तो यहाँ पर आंटी जी बोल रही हैं, हमारे साथ आई हैं, तो हम आंटी जी बोल रही हैं कि तुम सामान ही दिखाती रहोगी को कुछ लोगी भी। तो मैं भी देखती हूँ, पसंद करती हूँ क्या क्या मैं ले सकती हूँ। तो यहाँ तो मुझे कप प्लेट बहुत ज़्यादा ही पसंद आ रहे हैं। और यहाँ पर जो लोग ख़रीदारी करने आएंगे तो उनको ये गिफ्ट के तौर पे कुछ का, मतलब कि बॉल सा एक कटोरी सा ये पैकिंग कर कर के रखे, उन्हें गिफ्ट दिए जा रहे हैं। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा शायद ये मसालों का ही सामान रखा हुआ है यहाँ पे ज़्यादा। एक साइड ये डिब्बे उब्बे रखे हुए हैं और एक साइड ये पैकिंग मसाला रखा हुआ है। तो देखती हूँ। तो यहाँ पर आप मिक्सर देख रहे हैं, ये ग्राइंड मिक्सर रखा हुआ है, ये कप प्लेट रखा हुआ है। तो यहाँ पे कॉस्टली थोड़ा बहुत माने दामी कप प्लेट थे और कुछ सस्ते भी थे, तो पता नहीं मुझे हमें पसंद आएगा कि नहीं। तो देखते हैं। ये मेरी फ्रेंड और आंटी जी ने डिब्बे ले लिए हैं, तो हम भी डिब्बे लेने की सोच रहे हैं। तो ये थर्ड फ्लोर है, आपने नीचे सेकंड फ्लोर दे, फर्स्ट फ्लोर देखा, सेकंड फ्लोर देखा, ये थर्ड फ्लोर है। तो थर्ड फ्लोर पे यहाँ पर ये फ्रिज, वॉशिंग मशीन और मतलब इलेक्ट्रिक का सारा सामान रखा हुआ था यहाँ पे। तो इलेक्ट्रिक का सामान था, तो फ्रिज तो मुझे भी लेना था, लेकिन मुझे यहाँ पे कुछ जचा नहीं फ्रिज में, क्यों कंपनी जची नहीं। ये शायद हमें एलजी या वर्लपूल का ऐसा कुछ था, लेना था, लेकिन मतलब मुझे पसंद सा नहीं आया। ऐसा नहीं कोई कंपनी कोई सा भी ख़राब नहीं होता है, लेकिन मुझे जो फ्रिज लेना है वो फ्रिज अभी मुझे पसंद नहीं नहीं आया तो इस वजह से मैं कुछ लूँगी नहीं यहाँ पर। पर दिखा दे रही हूँ, हमारे यहाँ ये दुकान अच्छा बड़ा सा ये दुकान खुला हुआ है इलेक्ट्रिक का। तो आप देख रहे हैं यहाँ ओवन भी रखा हुआ है और फ्रिज, अधिकतर फ्रिज और वॉशिंग मशीन ही रखा हुआ है। तो देखते हैं। अब मैं उसके बाद चली आई हूँ एक हॉस्पिटल में जहाँ इंजेक्शन लगी जा रही है सभी को। तो यहाँ पर लाइन लगा के सारी औरतें बैठे हुए हैं। इसमें मेरे भी नंबर लगे हुए हैं, पता नहीं मेरा लाइन कब आएगा। तो ये क्लिप दूसरे दिन का है, मैं इंजेक्शन लगाने गई थी उस दिन का है। तो ये हॉस्पिटल के बाहर का नज़ारा है। तो बाहर लोग बहुत भीड़ लगा हुआ था। तो ये देखते हैं, ये काउंटर है यहाँ पर और यहाँ से ठीक अंदर जाएँगे। अंदर जाने के बाद यहाँ पर पेशेंट लोग अपना डॉक्टर से इलाज करवा रहे हैं। ये देखिए, ये लगी हुई है लाइन लंबी सी। तो हमारा लाइन पता नहीं कब आएगा, ये नहीं मालूम, लेकिन मुझे भी अपनी डॉग हेल्थ दिखानी है। तो देखते हैं कब आती है। तो ये यहाँ पर मैं इंजेक्शन ले रही हूँ क्योंकि वैक्सीन लगा चुकी थी यहाँ पर, मैं फ़र्स्ट डोज लगाई हूँ, वही वैक्सीन लगा रही हूँ यहाँ पर। तो चलिए इसी के साथ मैं अपना वीडियो को एंड करती हूँ। प्लीज़ आप लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और फुल वॉच ज़रूर कीजिएगा।